जय श्री राम भाइयों, अगर हम अपने हिस्ट्री को अच्छे से देखें तो दो ग्रंथ, काव्य या कहानी जो मन कह लें, ऐसे मिलेंगे जो हमेशा अमर हैं और रहेंगे। रामायण श्री राम की कहानी जो मर्यादा में रहना सिखाते हैं, तो दूसरा श्री कृष्ण जो सामने वाले को मर्यादा में रखने सिखाते हैं। अब जो रामायण वाला सब्जेक्ट है उस पर बहुत बार कोशिश हो चुकी है फिल्म बनाकर पब्लिक के सामने लाने की। कुछ पास हुए तो कुछ फेल, जिसका नया नया एग्जाम्पल है adipurush, जिसका रिस्पॉन्स 50-50 है। उस फिल्म का फैसला तो पब्लिक कर ही देगी अगले महीने 16 जून। लेकिन अब जो न्यूज़ मैं आपको देने वाला हूं वो आपको हिला देगा, आप सोच नहीं पाओगे, खुश हो या शौक। इस फिल्म पर नेगेटिव पॉजिटिव तो छोड़ो, आप सवाल भी नहीं करने वाले हो, क्योंकि इसके साथ नाम जुड़ा हुआ है डायरेक्टर S S rajamouli का। तो समझ जाओ क्या खतरनाक भौकाल होने वाला है। महाभारत के सब्जेक्ट को एक बार फिर नई जिंदगी मिलने वाली है बड़ी स्क्रीन पर। आगे बात करने से पहले जो लोग पहली बार इस चैनल पर आए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज रिक्वेस्ट करता हूं चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दें। तो चलते हैं वीडियो की ओर। S S rajamouli का एक नया इंटरव्यू सामने आया है जिसमें उन्होंने अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी ड्रीम प्रोजेक्ट महाभारत के बारे में डिस्कस किया। सबसे बड़ी बात जो पूरी ईमानदारी से उन्होंने बोली कि वो अभी पूरी तरह से तैयार नहीं है महाभारत जैसे प्रोजेक्ट पर काम करने के लिए। अभी उनको और ज़्यादा एक्सपीरियंस चाहिए ऐसे बड़े हैवी इंपॉर्टेंट टॉपिक को पब्लिक के सामने movie के रूप में लाने के लिए। अभी थोड़ा मुश्किल है बॉस। RRR हो या बाहुबली या फिर मगधीरा, इस सब फिल्मों से वो कुछ ना कुछ सीखते जा रहे हैं जो उनको आगे चल के ड्रीम प्रोजेक्ट में काम आएगा। उन्होंने ये भी बोला कि कम से कम एक साल महाभारत के बारे में रिसर्च करने में खर्च करना पड़ेगा उनको। अगर आपको भी महाभारत के बारे में थोड़ा भी पता है या आपने पढ़ा है तो समझ ही गए होंगे कि महाभारत के अंदर कितने सारे इम्पोर्टेंट कैरेक्टर्स हैं। वैसे तो हर एक कैरेक्टर पर पूरी फिल्म बन सकती है, इतनी ज़्यादा डिटेल्स छुपी हुई है हिस्ट्री में, लेकिन इसको फिल्म में उतारना है तो क्या दिखाना जरूरी है और क्या स्किप किया जा सकता है, बहुत मुश्किल हो जाता है ये सोचना। इसीलिए S S rajamouli ने तीसरी इम्पोर्टेंट बात भी बताई कि अगर वो सच में इस फिल्म को बनाते हैं तो कम से कम 10 पार्ट जितनी डिटेलिंग करनी पड़ेगी। देखो, कुछ टाइम पहले जब ये पता चला था कि राजामौली महाभारत पर फिल्म बनाएंगे तो प्लान ये था कि 3 पार्ट्स में इसको रिलीज किया जाएगा, पर अभी तो सिर्फ बातें चल रही हैं, फिल्म आने में अच्छा खासा टाइम लगेगा, तो फाइनल क्या होगा तब ही पता चलेगा। लेकिन एक बात सोचने वाली है, अगर सच में महाभारत बनती है तो इसमें कितने सारे एक्टर्स को कास्ट किया जाएगा। आप गिनतियां भूल जाओगे पर कैरेक्टर्स के नाम खत्म नहीं होंगे और एक्टर्स भी बड़े बड़े कास्ट करने पड़ेंगे। तो जरा सोच के देखो फिल्म का बजट कितना पहुंच जाएगा। शायद ये इंडियन सिनेमा की सबसे महंगी फिल्म होगी। अगर मान लेते हैं 3 पार्ट में भी फिल्म को बनाया जाए तो कम से कम एक पार्ट का बजट 1000 से 1500 करोड़ हो सकता है। लेकिन इस बात पर भी जरा सा भी डाउट मत रखना, अगर 5000 करोड़ लगाकर महाभारत बनती है और साथ में S S rajamouli का नाम पोस्टर पर हो जिनका अच्छा खासा फॉलोइंग है। अब ना सिर्फ इंडिया बल्कि पूरी दुनिया में आफ्टर ऑस्कर तो कम से कम पूरी दुनिया में ये फिल्म 1000 से 1500 करोड़ का बिजनेस कर ही लेगी। ये तो सिर्फ अंदाज़ा है, हकीकत में नंबर और ज़्यादा आगे बढ़ेगा, मुझे पूरा भरोसा है। तो आप लोग एक्साइटेड हो गए होंगे। तो आपके लिए एक क्वेश्चन है, राजामौली की महाभारत कास्टिंग आपके हिसाब से कैसी परफेक्ट दिखेगी? कौन से एक्टर को आप फिल्म में देखना पसंद करेंगे और कौन से रोल में, और किसे देखना पसंद नहीं करेंगे फिल्म में? तो आप अपने हिसाब से राजामौली के महाभारत की कास्टिंग करो और कमेंट में लिखो जो किसी ने नहीं सोचा होगा, यूनिक सा। केरला स्टोरी की कलेक्शन वीडियो देखनी हो तो इस वीडियो पर क्लिक करें। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। कोई सवाल या शिकायत करनी हो तो इंस्टाग्राम पर भी मिल जाऊंगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते किसी और वीडियो में। जय हिंद, जय सिया राम।